नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी यूट्यूब चैनल पीएफपी में। एक और ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है और मार्केट में थोड़ी बहुत पॉजिटिविटी बनती हुई नजर आती है। Nifty 50 16,350 के ऊपर क्लोज हुआ है। वीकली हाई और वीकली लो के बीच में 500 पॉइंट का डिफरेंस है और हायर साइड पे मार्केट हमें क्लोज होता हुआ नजर आता है। और 500 पॉइंट मेरे हिसाब से निफ्टी के लिए फ़िलहाल की कंडीशन में कोई बड़ी रेंज नहीं है, क्योंकि पिछले कुछ हफ्तों में 700-800 पॉइंट की रेंज में मार्केट ट्रेड करता आया है। 0.38% के पॉजिटिव रिटर्न्स बना कर दिए हैं। तो नेक्स्ट हफ्ते हमें मार्केट से क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए, कौन से स्टॉक्स पे फोकस करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले F I I D I I activity के बारे में बात करते हैं। एफ I I's लगातार सेल करते जा रहे हैं, उनकी सेलिंग कंटिन्यू है, लेकिन डी I Is भी खरीदारी की पूरी कोशिश कर रहे हैं और पिछले कुछ दिनों से डी I Is की खरीदारी हमें ज़्यादा होती हुई नजर आती है, जो कि मेरे हिसाब से अच्छी बात है। देखिए, जब तक एफ I Is ऐसे सेल करते जाएंगे तो मार्केट में कोई स्ट्रॉन्ग रैली दिखना तो मुश्किल हो जाता है, लेकिन शॉर्ट टर्म में आपको यहाँ पर पॉजिटिविटी नज़र आ सकती है, क्योंकि एफ I S की सेलिंग के ऊपर डी I S की बाइंग आपको थोड़ी बहुत फिलहाल भारी होती हुई नजर आई है और नंबर्स भी आप देख पाएंगे एफ I S के थोड़े से कम होते हुए नजर आए हैं। ये तो तीन चार पाँच हज़ार करोड़ का सेलिंग कर रहे थे, उस हिसाब से दो हज़ार करोड़ के अंदर आ चुके हैं, तो ये शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा बहुत पॉजिटिव हो जाता है। क्रूड ऑयल के बारे में बात करें तो यहाँ पर अच्छे संकेत नज़र नहीं आते हैं। क्रूड ऑयल आपको कंटिन्यूसली ऊपर जाता हुआ नजर आता है, हायर हाई हायर लो का स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर बनता हुआ नजर आता है, ब्रेकआउट वाली कंडीशन यहाँ पर दिखाई पड़ती है। तो अगर वापस तेज़ी आती है तो ये वापस दस हज़ार के लेवल तक जा सकता है। तो क्लियरली ये इंडियन इकोनॉमी के लिए अच्छी बात नहीं है। वैसे भी ज़्यादातर कंपनीज के मार्जिन पर इसी की वजह से हमें इंपैक्ट दिखाई पड़ जाता है। नेचुरल गैस के बारे में बात करें तो नेचुरल गैस भी अभी आपको स्ट्रॉन्ग ही नजर आता है, एक ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पर नजर आती है। ओवरऑल एक चैनल में ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अब भी आपको बुलिश ही नजर आता है, तो ये भी ऑब्वियसली अच्छी बात नहीं है। गोल्ड के बारे में बात करें तो गोल्ड में आप देख पाएंगे फिलहाल थोड़ी सी शांति नज़र आती है। गोल्ड यहाँ पर 55,000 के लेवल से नीचे आता हुआ नजर आया, एक सपोर्ट बनाया था, ये सपोर्ट का ब्रेकडाउन देखने को मिला, अब वापस उसी लेवल पे पहुंच चुका है। तो ये प्राइस जोन में ये कैसा बिहेव करता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर यहाँ से आपको वापस ब्रेकआउट वाली कंडीशन नज़र आती है, अप्रॉक्सीमेटली 51,500 का ये जो लेवल है, अगर ये टूट जाता है तो वापस गोल्ड बुलिश हो सकता है, 52,000 और 53,000 तक के लेवल्स हमें दिखाई पड़ सकते हैं। यूएस डॉलर के बारे में बात करें तो यहाँ पर भी आपको स्ट्रेंथ नज़र आती है, जो कि ऑब्वियसली हमारे हमारे लिए अच्छी बात नहीं है। रुपया आपको वीक होता हुआ नज़र आता है। यहाँ पर तीन दिन कंटिन्यूस रैली देखने को मिली और उसके बाद भी आपको डॉलर ऊपर के साइड पे सस्टेन होता हुआ नज़र आता है, एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो डॉलर और स्ट्रांग हो सकता है और ब्रेकडाउन होता है तो क्लियरली रुपी हमें स्ट्रांग होता हुआ नजर आ सकता है और हम तो यही आशा रखते हैं कि रुपी हमें स्ट्रांग होता हुआ नजर आए।
ग्लोबल मार्केट्स के बारे में बात करें, अमेरिकन मार्केट्स के बारे में बात करें तो एस एन पी 500 का चार्ट आपके सामने है। लास्ट वीक हमने एस एन पी 500 का वीकली चार्ट देखा था, जहां पर हमने देखा था कि पिछले पाँच सात हफ्तों से कंटिन्यूअसली आपको सेलिंग देखने को मिल रही है, बीच में एक भी आपको ग्रीन कैंडल तक देखने को नहीं मिली है और एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे एस एन पी 500 आ चुका है, तो शायद आपको यहाँ पर एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग रैली देखने को मिल सकती है। और ऐसा ही हुआ, एस एन पी 500 में एक अच्छी रैली देखने को मिली, डाउ जोन्स, नैस्डैक सब में आपको अच्छी रैली देखने को मिली। यहाँ पर आप देख पाएंगे फिलहाल एक कंडीशन अच्छी होती हुई नजर आती है, यहाँ पर डबल बॉटम बनाने के बाद आपको उसका ब्रेकआउट नजर आता है, तो ये हमारे लिए एक पहला संकेत हो जाता है कि शायद यहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन चुका है। यहाँ पर ये लेवल अभी आपको इंटैक्ट रहता हुआ नजर आएगा। देखिए पहले भी ऐसे संकेत आए हैं, एक गिरावट हुई, तेजी आई, फिर से गिरावट हुई, फिर से ऊपर गया, तो ये हमारे लिए संकेत हो जाता है, लेकिन उसके बाद नीचे ज़रूर आ सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर फिलहाल पहला सिग्नल मिल चुका है कि मार्केट शायद आपको वापस स्ट्रॉन्ग होता हुआ नजर आता है, तो ये हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है। यूएस मार्केट जैसा परफॉर्म करते हैं मेजरली हमारे मार्केट भी उसी को रेप्लिकेट करने की कोशिश करती है। यूएस मार्केट में इतनी गिरावट हो चुकी है, उस हिसाब से अपनी मार्केट ज़्यादा नहीं गिरी है, तो अगर अमेरिकन मार्केट्स अपने आप को संभाल लेगी तो हमारी मार्केट्स वापस हमें स्ट्रांग होती हुई नजर आ सकती है। Next Week Events के बारे में बात करें तो मंडे को अर्निंग्स है औरोबिंदो फार्मा, सन फार्मास्यूटिकल्स, तो इस पर हम फोकस कर सकते हैं। ट्यूसडे को जीडीपी ग्रोथ रेट का डेटा आने वाला है। वेनसडे को मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डेटा आने वाला है। थर्सडे को बैलेंस ऑफ ट्रेड प्रीलिमिनरी मई महीने का डेटा आने वाला है। फ्राइडे को सर्विसेज पीएमआई का डेटा आने वाला है। यहाँ पर फिलहाल डेटास तो कई सारे आ रहे हैं, लेकिन अभी मार्केट जिस प्रकार से ट्रेड कर रही है, जिस प्रकार की वॉलेटिलिटी है, एक्चुअली सेंटीमेंट से ऊपर अभी कुछ भी नहीं है। सेंटीमेंट कैसा है, माहौल कैसा है, उसके ऊपर मार्केट फिलहाल आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। जब डर कम रहता है मार्केट में तब सारे डेटा यहाँ पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, लेकिन फिलहाल डर आगे है, इन्वेस्टर्स को डर है कि भाई मार्केट और क्रैश हो जाएगा, यहाँ पर रेट बढ़ रहे हैं। ऐसी सिचुएशन में डेटा से ज़्यादा आपको माहौल, सेंटीमेंट कैसे चल रहा है उस पर ज़्यादा फोकस करना ज़रूरी हो जाता है। Nifty 50 के डेली चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 18,000 के लेवल से गिरावट देखने को मिली, कंसोलिडेट किया, उसके बाद हमें ये ब्रेकडाउन देखने को मिला। ये जो टेक्निकल टारगेट था आपको यहाँ पर रिपीट होता हुआ नजर आया। उसके बाद दो तीन हफ्तों से आपको कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। फिलहाल Nifty 50 काफ़ी समय के बाद 20 डेज़ के मूविंग एवरेज के जस्ट ऊपर हमें क्लोज होता हुआ नजर आया। डेली आर एस I 48 का लेवल है, थोड़ा बहुत मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे कि फिलहाल हमें यहाँ पर स्ट्रेंथ वाली सिचुएशन थोड़ी सी नज़र आती है, लेकिन निफ्टी इतना एक्चुअली स्ट्रांग नहीं है जितना बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ दिखाई पड़ती है। यहाँ पर ही आपको गिरावट देखने को मिली, ये लेवल अभी तक नहीं टूट पाया है, जबकि बैंक निफ्टी में वो लेवल टूट चुका है। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से इतनी स्ट्रेंथ नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ आपको नजर आती है। ब्रेकआउट वाली सिचुएशन यहाँ पर नजर आती है, शॉर्ट टर्म में थोड़ी तेजी नजर आ सकती है। वीकली आर एस I 3.8 का लेवल है, थोड़ा बहुत बाउंस बैक यहाँ पर दिखाई पड़ता है। तो Nifty 50 में मेरे हिसाब से एक्सपेक्ट ये करना चाहिए, अगर 16,400 16,500 ये जो जोन है ये आपको टूटता हुआ नजर आता है तो आपको यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है 16,800 तक की, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट था पास्ट में, जहाँ से पहले भी ये ब्रेकडाउन हुआ है और यहाँ पर अपने 200 डेज़ का मूविंग एवरेज भी नजर आता है। तो 16,800 से 17,000 ये एक 200 पॉइंट का रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ तक आपको निफ्टी जाता हुआ नजर आ सकता है अगर 16,400 500 का ये जो जोन है ये आपको टूटता हुआ नजर आता है। जैसा बैंक निफ्टी में हुआ, बैंक निफ्टी थर्सडे के दिन आपको 34,800 के ऊपर जाती हुई नजर आई, तो 34,800 जो बैंक निफ्टी का लेवल है वो Nifty 50 के लिए एक्चुअली 16,500 का लेवल है। जिस प्रकार से बैंक निफ्टी में जंप आया और वो यहाँ के लेवल तक पहुँच चुका है, तो निफ्टी में सेम अगर ये लेवल टूटता है तो यहाँ तक के लेवल तक ये पहुंच सकता है। निफ्टी मिड कैप के बारे में बात करिए तो मिड कैप आप देख पाएंगे अभी अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट की जोन पर ही आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। जिस हिसाब से Nifty 50 के लिए ये 15,500 16,000 का 500 पॉइंट का जोन इंपॉर्टेंट है, उस हिसाब से निफ्टी मिड कैप भी उसी इंपॉर्टेंट जोन में अपने इंपॉर्टेंट जोन में ट्रेड करता हुआ नजर आता है। यहाँ पर type of head and shoulder pattern भी आपको नजर आएगा। अगर ये ब्रेकडाउन हो जाता है तो ऑब्वियसली गिरावट हो सकती है, लेकिन यहाँ पर इसका जो अपर साइड का ब्रेकआउट है थोड़ा दूर नजर आता है। निफ्टी ऑलरेडी उस लेवल के आसपास यहाँ पर कुछ क्लोज हुआ है, लेकिन ये थोड़ा सा हमें दूर नजर आता है। तेजी देखने को मिल सकती है। फिर इस प्राइस जोन में ये कैसा बिहेव करता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि 250 और 100 डेज के मूविंग एवरेज भी यहीं पर है, तो रेजिस्टेंस तो यहाँ पर तगड़ा दिखाई पड़ता है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पे भी आप देख पाएंगे ये जो डोजी कैंडल आपको बनती हुई नजर आई है ये इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैमर डोजी कैंडल नहीं है जितनी निफ्टी में आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिली है। तो मिड कैप कंपेरेटिवली हमें थोड़ा सा वीक नजर आता है। वीकनेस की बात करें तो सबसे ज़्यादा वीकनेस तो भाई स्मॉल कैप में है। स्मॉल कैप में आपको बड़ा हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता हुआ नजर आया, उसका ब्रेकडाउन देखने को मिला है और उसके नीचे ही फिलहाल ये ट्रेड कर रहा है। अब देख पाएंगे कंटिन्यूस वीकनेस हमें यहाँ पर नजर आती है। पिछले दो दिन में जो तेज़ी आई कुछ यहाँ पर आपको ज़्यादा रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर नहीं आया। डेली आरएसआई अब भी 35 का लेवल है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे एक अच्छे लेवल पर आ चुका है। 200 वीक्स के मूविंग एवरेज पर हमें ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है, लेकिन ये वीकली कैंडल भी आपको कोई खास स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आती है। तो जिस प्रकार से मार्केट नॉर्मली ट्रेड करता है बस उसी प्रकार से चल रहा है। जब स्ट्रेंथ आती है तो सबसे पहले लार्ज कैप में आती है, फिर मिड कैप में आती है, फिर एट लास्ट जाकर स्मॉल कैप में आती है। जब वीकनेस आती है तो सबसे पहले स्मॉल कैप में आती है, फिर मिड कैप में आती है, फिर लार्ज कैप में आती है। फिलहाल उसी प्रकार की सिचुएशन हमें नजर आती है। तो ये एक जोन है, इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी एक बार तो ये जोन में टच करके यहाँ पर आपको ऊपर जाता हुआ नजर आया है। यहाँ पर थोड़ा बहुत हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कुछ रैली आपको देखने को मिल सकती है। ऊपर के साइड पे रेजिस्टेंस ऑफकोर्स है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत ये शांति लेने की कोशिश कर सकता है।
कुछ स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं जहां पर हम खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है इन्फोसिस लिमिटेड, 6 लाख करोड़ की दिग्गज मार्केट कैप है, 1461 का लास्ट रेट प्राइस है, 28 का पी रेशियो है। वैल्यूएशन बहुत सस्ता नहीं है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, थोड़ा बहुत प्रीमियम वैल्यूएशन इंडस्ट्री एवरेज के हिसाब से दिखाई पड़ता है। फाइनेंशियल ट्रेंड आप देख सकते हैं, फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी अच्छा है, रेवेन्यू प्रॉफिट आपको कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ नजर आता है। इन्फोसिस के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है जैसे रिजल्ट्स आए, गैप डाउन हुआ, उसके बाद कंटिन्यूसली ये नीचे आता हुआ नजर आया। बिल्कुल भी स्ट्रेंथ यहाँ पर बीच में देखने को नहीं मिली थी। यहाँ पर ऐसी कोशिश हो रही थी कि ये ब्रेक ब्रेकआउट हो सकता है, गैप फिल करके वापस नीचे आ सकता है, लेकिन इतना ज़्यादा ख़राब माहौल था IT stocks को लेकर, स्पेशली US market में, तो उसका इम्प्लीकेशन या इसका जो इफेक्ट है आपको यहाँ पर भी देखने को मिला। फिलहाल आप देख पाएंगे थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ हमें लौटती हुई नज़र आती है। ये गिरावट देखने को मिली, ये ब्रेकडाउन हुआ, एक बार रिटेस्ट करके नीचे आया, वापस आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है। ये अच्छी बात है। डेली आरएसआई भी आपको कंपेरेटिवली स्ट्रांग होता हुआ नजर आया, बहुत स्ट्रांग तो नहीं है, अभी भी 40 के नीचे ही चल रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको छोटा सा ब्रेकआउट नजर आता है। ये मेरे हिसाब से अच्छी बात है। शॉर्ट टर्म में हम यहाँ पर तेज़ी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी तक देखिए डेली चार्ट पर या डेली आरएसआई पे भी कोई बड़ा सिग्नल नहीं मिला है, लेकिन फिर भी यहाँ पर तेज़ी हम इसलिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि ये इतना ज़्यादा गिर चुका है और एक इंपॉर्टेंट लेवल पे आ चुका है। 1400 का जोन इसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। कोई स्मॉल कैप मिड कैप भी होता है तो भी इंपॉर्टेंट सपोर्ट से हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग मिल सकती है। ये तो 6 लाख करोड़ की कंपनी है, बड़ी कंपनी है, तो ईजिली हम यहाँ पर शॉर्ट कवरिंग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और काफ़ी हफ्तों के बाद पहली बार आपको ग्रीन कैंडल देखने को मिली है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पर खरीदारी करना बनता है। देखिए मैं नहीं जानता यहाँ से ये बॉटम बना के ऊपर चला जाएगा या फिर वापस नीचे आएगा। अभी स्टॉक में कोई इतना कंफर्मेशन नहीं मिला है कि हम यहाँ पर इतना कॉन्फिडेंस होकर बोल सकते हैं कि भाई ये तो अभी ऊपर ही जाने वाला है, यहाँ से एकदम निकल जाएगा ऊपर, इतना तो कोई कंफर्मेशन नहीं मिला है, लेकिन एक अच्छे लेवल पे आ चुका है। अगर यहाँ पर खरीदारी करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी करना मेरे हिसाब से बनता है। दूसरा स्टॉक है Bajaj finance, three lakh sixty two thousand crore की मार्केट कैप है, 52 का पी रेशियो है। कंपनी अब ऑब्वियसली महंगे पी रेशियो पे ट्रेड कर रही है, इसका प्राइस टू बुक रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम नज़र आता है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो फाइनेंशियल ट्रेंड आपको अच्छा नज़र आता है, अच्छी ग्रोथ हमें यहाँ पर नज़र आती है। एक लार्ज कैप कंपनी है, फिर भी एक बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पर नज़र आई है। कंपनी बहुत ही ज़्यादा फास्ट तरीके से आपको डिजिटल एडॉप्शन करती हुई नज़र आती है, कई एनालिस्ट का मानना है। और ऑफकोर्स आप भी एज अ कंज्यूमर देख सकते हैं, जो बड़ी प्राइवेट बैंक होती है उनके जो डिजिटल ऐप्स होते हैं और जो बजाज फाइनेंस का ऐप है, आपको बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ नज़र आती है। जो टेक्नोलॉजी है वो आपको काफ़ी ज़्यादा दोनों में स्ट्रॉन्ग नज़र आती है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 8000 के लेवल से गिरावट देखने को मिली, इसका इंपॉर्टेंट सपोर्ट हमें टूटता हुआ नजर आया। साढ़े पाँच हज़ार का लेवल बजाज फाइनेंस में देखने को मिला है और फिलहाल थोड़ी सी स्ट्रेंथ हमें लौटती हुई नजर आती है। आप देख पाएंगे यहाँ पर 20 डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर जाने की कोशिश की, हालांकि सक्सेसफुल ऑफकोर्स नहीं हो पाया है। अब भी अपने रेजिस्टेंस जोन में ही आपको दिखाई पड़ता है, लेकिन ओवरऑल साढ़े पाँच हज़ार का लेवल काफ़ी अच्छा है। वीकली चार्ट पर भी आप देख पाएंगे यहाँ पर पहले कई बार इसने रेजिस्टेंस लिया था, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ, टाइम स्पेंड करने के बाद आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आया। तो ये मेरे हिसाब से अच्छा लेवल है जहाँ पर हम खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। अगर आपने लास्ट वीक खरीदा है, उसके लास्ट वीक खरीदा है तो वापस खरीदने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने यहाँ पर बिल्कुल भी खरीदारी नहीं की है तो अब भी ये 6000 का प्राइस भी मेरे हिसाब से अच्छा प्राइस है जहाँ पर आप एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। स्टॉक देखिए ट्रेंड अब भी वीक है, नो डाउट स्टॉक ऊपर जाता है और यहाँ पर आपको हंड्रेड वीक्स का हंड्रेड डेज का मूविंग एवरेज भी क्रॉस ओवर करता हुआ नजर आ सकता है, तो इसमें वापस गिरावट हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ये एक अच्छा एक्यूमुलेशन जोन है जहाँ पर थोड़ा बहुत लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट करने के बारे में सोचा जा सकता है। तीसरा स्टॉक है Asian Paint, two lakh seventy one thousand crore की मार्केट कैप है, 89 का 90 का पी रेशियो है, तो ऑब्वियसली महंगे पी रेशियो पर है, प्रीमियम वैल्यूएशन पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। फाइनेंशियल ट्रेंड आप देख सकते हैं, ग्रोथ तो यहाँ पर रेवेन्यू में अच्छी देखने को मिली है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी हमें यहाँ पर नीचे जाती हुई नजर आती है क्योंकि मार्जिन्स में आपको गिरावट देखने को मिली है, जो कि क्लियरली अच्छी बात नहीं है और स्टॉक में भी हमें रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि स्टॉक एक रेंज में ट्रेड कर रहा था, 3000 से करके 3300 के एक टाइट रेंज में पिछले एक आध हफ्ते से, एक आध दो महीने से आपको ये ट्रेड करता हुआ नजर आया। यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने को मिला जब वो न्यूज़ आई थी कि ग्रासिम ने अपना पेंट सेक्टर में कैपेक्स डबल कर दिया, तो यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। वीकली चार्ट के बारे में बात करें, 200 वीक्स के मूविंग एवरेज पर यह सपोर्ट, 100 वीक्स के मूविंग एवरेज पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। हमने इमीडिएटली एक वीडियो भी बनाया था जब ये स्टॉक कुछ 8-9% क्रैश हुआ था, तब डिस्कस किया था कि इसके लिए 2650 से करके 2750 का जोन एज अ सपोर्ट की तरह हमें दिखाई पड़ेगा और उस लेवल से ये ऊपर जाने की कोशिश भी करता हुआ नजर आता है। 2750 के थोड़ा नीचे गया, लेकिन वापस आपको यहाँ पर बाइंग एमर्ज होती हुई नजर आई है। तो मेरे हिसाब से स्टॉक का ट्रेंड अब भी वीक है, अब भी चांस है आपको ये स्टॉक 2750 पर वापस मिल सकता है। ये जो जोन है स्टॉक के लिए काफ़ी अच्छा जोन है जहाँ पर एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोचा जा सकता है। पास्ट में भी आप देख पाएंगे यहाँ से आपको रैली शुरू होती हुई नजर आई थी, वापस ये स्टॉक वहाँ पर आया, बाउंस देखने को मिला। तो ये जोन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जहां पर आप खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। बहुत ज़्यादा नीचे चला जाएगा स्टॉक ऐसा फिलहाल प्राइस में कोई इंडिकेशन नज़र नहीं आता है। 2650, 2750 यहाँ पर कैसा बिहेव करता है उस पर डिपेंड करता है कि तेज़ी देखने को मिलेगी या गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन as a long term investor थोड़ा बहुत एक्यूमुलेशन इस प्राइस जोन में आप करने के बारे में सोच सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आता है। Thank you, stay happy, happy investing.